कि मेरा नम सुबोच चौरे है और मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कैसे आप economics की तयारी कर सकते MPPSC mains और mains के साथ से सो बेसिकली एक interactive session रहेगा बहुत शौर्ट में दसनेट नम को बताने वाला हूं कैसे आप mains में अच्छे से score कर सकते हैं पहली चीज़े MPPSC mains की बात करेंगे economics का टॉपिक है वो 2020 मातर 30 नमबर का दिया हुए जिसमें Indian economy world economy concept of economy है और 30 नमबर का MP economy जिसके अंदर MP का cooperative sector, industrial sector और agriculture sector और developmental और resources वगरा सारी चीज़े दिया है यह 30 नमबर का है तो माल की चलिए 60 नमबर 2020 के mains की syllabus में दिय हुई है और 2019 के syllabus के अंदर economics आपको 1500 नमबर के आने वाली है तो वह जो 1500 नमबर उसमें से 30 से 40 नमबर आप समझ लीज़े MP के रहेंगे और बाकी आप general economics के subjects रहेंगे उसमें questions रहेंगे तो economic अभी पर attempt करने के लिए आपको current का थोड़ा बहुत ग्यान होना आप शक है यह current का ग्यान आप किस चीजों में डालेंगे आप जो भी योजनाय वगरा है उसमें आप इसको input कर सकते हैं और इसके लावा आप जो भी conclusion है आपके answers के उसके अंदर आप लिख सकते हैं कि क्या क्या आपका current में चल रहा है जैसे इस साल का जो budget है उसमें उसके पहले economic survey आया है तो economic survey के अंदर कुछ data आया होगा तो उसमें से डाल सकते हैं जैसे इस साल का economic survey का data है कि करीमन 98,000 रुपीज जो है वो हमारे MP का जो है that is per capita income है तो यह इस साल का economic survey में आया है तो इस प्रकार का data आप अपने answers में put कर सकते हैं तो यह चाहे आप poverty के question में कर सकते हैं unemployment का topic है उसमें कर सकते हैं अब बात करते हैं topics कौन से कौन से बढ़ने हैं आपको mains के लिए economics के तो topics में सबसे पहले आपको basic concept समझना जरूरी है basic concepts economy क्या है economic के types क्या होते है economics क्या होती है open economy क्या होती है closed economy क्या होती है mixed economy क्या होती है capitalistic क्या होती है तो यह सब चीज़े आपको बढ़नी है economic के types उसके बाद थोड़ा सा basic आप economic के बस आगे आएंगे तो कुछ macro economics होती है और micro economics होती है 3 market की questions है थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो आपको यह देखना है कि banking में क्या क्या चीज़े हुई है 1991 के पहले आप divide कर लेजी economics को 1991 के बाद कर लिजे because 1999 में LPG reforms जो आए थे उसके बाद थोड़ी चीज़े change हुई है तो आप दो तरीके से पढ़ सकते हैं 1991 के पहले क्या की system चल रहा था और 1991 के बाद से भी 2020 तर किस प्रकार की system चल रहा है तो एक banking ले लेते हैं तो banking में आपको देखना रहेगा कि इंडिया में banking की history क्या है उसके बाद जैसे bank of odd bank चालू हुआ था जो पंजाब national bank की रुप में पहला bank इंडिया का बना उसके बाद imperial bank है जो SBI की रुप में बना तो RBI कैसे form हुआ था फिर banking का national action दो बार हुआ है कब कब हुआ था banking की कौन से international norms चल रहे हैं फिर उसके बाद RBI यानि Central Bank of India ये क्या काम करता है RBI qualitative और quantitative tools जो है RBI के inflation को control करने के लिए credit को maintain करके रखने के लिए तो ये चीजे जो है वो tools कैसे काम करते हैं हरे tools की बार 3 marker current win की values क्या है ये आपका topic रहेगा उसके बाद banking में आप inflation बढ़िएगा inflation के कैसे inflation होता है pull factor को और push factor क्या होते है inflation के उसका different types of inflation ये आपको बढ़ रहेगा इसका curve से आपको देखना पढ़ेगा फिलिप्स का वाप पढ़ सकते हैं तो ये आपका banking वाला topic हो जाएगा banking के अंदर अभी recent time में भी क्या के चीज़े आई है जैसे की demonetization क्या होता है right कौन से level की banking अभी चल रही है NBFC क्या होते है different sector के लिए कौन से बैंक क्या होते है अबाट के उपर question आ सकता है तो इसे बहुत सारे question से जो of course आपको मैं further videos में बता दूँगा next चीज जो दूसरी आपको पढ़नी है इसके दर economics के अंदर अगला आते हैं हम लोग banking is a part of financial market system जिसके अंदर एक होता है capital market formation so capital और money market money market is like banking and capital market में आपका जो share market और जितना भी प्रकार capital formation आप देखते हैं वो सारा उसके अंदर आजाता है तो हमें देखना है कि share क्या होता है diventures क्या होता है equity क्या होती है share market कैसे काम करता है और इसके बाद हमें देखना है कि sensex क्या होता है BAC NAC का formation ही basic questions है इसके बाद सरकार जो है उसमें जो finance ministry है और हमारा जो RBA ही दोनों अलग लग काम करते है तो RBA हमारी monetary policy बनाती है और जो हमारी financial policy जो है that is being made by finance ministry तो finance ministry की क्या policy होती है और RBA की क्या policy होती है इनमें difference क्या होता है यह आपको basic पता बना चीए हो जाएगा इसके बाद आप थोड़ा सा industry में पढ़िए industry क्या होता है तो पहले जब आप economy पढ़ रहते तो आप देखा था economy के दर basic 3 sectors होते है primary, secondary और tertiary primary, secondary और tertiary होता है और यह जो sectors होते है इसके लावा कॉर्टिनर भी होता है तो यह sectors basically तीन जो होते है आपका agriculture होता है primary, manufacturing, industries होता है secondary और तीसरा जो आपका service industry होता है तो यह तीन sectors कैसे काम करते है आपको देखना रहेगा तो primary या अगरिकल्चर तो अगरिकल्चर की क्या scheme है यूजना है, development कैसे हुआ, green revolution क्या था agro light sector में क्या क्या हुआ था white revolution क्या हुआ था तो different types के revolutions agriculture में क्या क्या institutions काम करना है क्या government की scheme है same industries manufacturing sector में कौन से कौन से manufacturing sector है इसके लिए कौन से institutions है क्या schemes है, सारी चीज़े policy की है यह आपको देखना रहेगा फिर service sector में किस प्रकार का काम हो रहा है फिर उसके लिए industry की बात करेंगे तो फिर हमारा MSME sector कैसे काम करता है यह आपको देखना रहेगा तो like ही आपका total in total economics है इसके लावा आपका जो है वो है आपको 1991 के जो हमारी LPG policy थी उसकी सारे parameters आपको देखने है यह आपको हो जाएगा फिर topic दिया आपके इसमें developmental experience of India तो यह क्या है कि इंडिया ने अभी तक जो 2020 तक अलगला phases में किस प्रकार का development किया है हर एक छेतर के अंदर इसको डिवाइट कर सकते हैं आजादी के पहले 1947 के पहले 1947 के बाद से 1991 तक और 1991 से लिखे 2000 की बिच में आपको topic हो जाएगा फिर cooperative moment आपके subject में दिया हुआ है तो cooperative moment जो system है cooperative moment जो चलता है वो MP में आपको miserly पढ़ना है इंडिया है पढ़ना है तो आपको बता हुचिए what is cooperative उसके बाद next cooperative के types क्या होते हैं कौन से कौन से act है cooperative moment इंडिया में क्या चला है MP में क्या चला है इसके फाइदे नुकसान के है तो आप पढ़ लेंगे तो साथ चीज़े से एक्जामपल ले लिजे अमोल जो cooperative sector में काम कर रहा है यह ले लिजे तो यह इस परिकाल से आपको पढ़ना रहा फिर banking में भी कुछ terms में भूल के आपको बताना ऐसे regional rural bank होता है government की कुछ scheme ऐसे lead bank scheme है bank board bureau है इस सब क्या चीज़े होती है यह questions आपको आ सकते है economic अंदर उसके बाद economy में आपको एक food security वाला question आएगा PDA system आले question आएगे तो यह आप आराम से कर सकते हैं PDA system कैसे काम करता है jam turnity क्या होती है food security क्या होती है food security क्या प्रोविजन से government के तो यह सारे sector साप चीज़ों को पढ़ेंगे तो लगभर लिभाप आपका economic का पहबर हो जाएगा ठीक कुछीज़े में सब्सक्राइगी तो मैं एक्स वीडियो बता दूँग इस सिर्फ एक जनरल वीडियो में रिकॉर्ड किया था चेक कर निकले की वीडियो बनता कैसे thank you so much